जी जी आधनिया राजपति महोदाया ने अपने उद्वोषण में पेपर लीग पर भी चिंता जताई हैं मैं भी देश के हर ज्यार्थी को देश के हर नवजवानों को कहूंगा कि सरकार ऐसी गटनाओं को रोकने के लिए अत्यंत गंबीर है और युद्वस्तर पर हम अपनी जिम्मेवारियों को पूरा करने के लिए एक के बाद एक कदम उखा रहे हैं जिवाओं के भविश्य के साथ खिलवार करने वालों को कत्ताई छोड़ा नहीं जाएगा नीट के मामले में पूरे देश में लगाता गिरप्तारिया की जा रही है केंदर सरकार पहले ही एक कड़ा कानून बना चुकी है परिशा कराने वाले पूरे सिस्टिम को कुक्ता करने के लिए जरूरी कदाम उठाए जा रहे है आज एंडिये सपापती जी एंडिये सरकार ने बीते दस वर्षों में भिकास को अपना सबसे बड़ा संकल्प बनाया है आज हमारे सामने भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकॉनोमी बनाने का संकल्प है आज हमारे सामने आज आज आजी के इतने सालों के बार पीने का शुद्ध पानी पहुंचाने के लिए हर गल जल पहुंचाने का हमारा संकल्प है आजनिये सभापती जी हर गरीब को आवाज देना ये हमारा संकल्प है आजनिये सभापती जी दारट की बिश्व में जैसे जैसे ताकत उपर रही है हमारी सेनाओं को भी आत्मनिर्भर बनाने का हमारा जड़ संकल्प है आजनिये सभापती जी ये योग हरीत यूग है ये योग ग्रीन एरा है और इसलिए दुनिया जो ग्लोबल वार्मिंग के लड़ाई लड़ रही है उसको एक बहुत बड़ी ताकत देने का काम भारत ने बिड़ा उठाया है हमने रिन्यूबल एनर्जी का बारत पावर हाउस बने उस विशा में एक के बाद एक कदम उठाये है और इसको एक्षिव करने का हमारा संकल्प है आधनियत सभावती जी बविश्य ग्रीन हाइड्रोजन से जुड़ा है ये वेहिकल से जुड़ा हुआ है भारत को ग्रीन हाइड्रोजन का हब बनाने के लिए भी हम पूरी तरा संकल्प बद्द है